ग्वार के भावों का भविष्य क्या रहेगा? किसान भाइयों का मानना है कि इस बार लगभग आठ से नौ वर्षों में ग्वार के दामों में फिर से अच्छी तेजी आई है, जिससे इस फसल का उत्पादन करने वाले किसानों के चेहरे खिल गए हैं। इसी के चलते आगे आने वाले समय में तेजी बनी रहने का अनुमान लगाया जा रहा है। जानकारों के मुताबिक इस बार इंटरनेशनल मार्केट में ग्वार गम की मांग बढ़ रही है। जानकारी आपको Mandi Bhav information YouTube channel पर प्रकाशित की जा रही है। किसान भाइयों, इससे पहले आप सभी से मेरा एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे Mandi Bhav information YouTube channel पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को अभी कभी सब्सक्राइब करें एवं घंटे वाले चिन्ह को जरूर दबा दें ताकि मेरा हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। किसान भाइयों, आप वीडियो देख लेते हो लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो, इसलिए पहले चैनल को सब्सक्राइब करो, फिर वीडियो देखो, इसके साथ ही किसान भाइयों के साथ शेयर भी करो। ग्वार के भाव से संबंधित जानकारी। हमारे देश में ग्वार का उत्पादन मुख्यतः गुजरात, राजस्थान और हरियाणा में होता है, जबकि ग्वार के उत्पादन कुल का छिहत्तर प्रतिशत अधिक अकेले राजस्थान में होता है। इस फसली सीजन के दौरान भारत में ग्वार के उत्पादन में लगभग 50 प्रतिशत की गिरावट देखने को मिल सकती है। दरअसल पिछले कई वर्षों से ग्वार और ग्वार के दामों में भारी गिरावट के कारण किसानों भाइयों का ग्वार की फसल की तरफ से रुझान घट गया है। इस वजह से इस साल ग्वार की बिजाई काफ़ी कम हो गई है। बिजाई कमज़ोर होने से ग्वार उत्पादन में कमी आई है। दूसरी तरफ इस मंडियों में ग्वार की जो फसल आ रही है वह इस उसकी क्वालिटी काफ़ी हल्की आ रही है। ऐसे में ग्वार का उत्पादन करने वाले किसानों का मन में प्रतिदिन ग्वार का भाव जानने की उत्सुकता बनी रहती है। तो आइए जानते हैं कि ग्वार का भाव क्या है, इसके साथ ही आज ग्वार क्या भाव है और देश की मंडियों में ग्वार क्या भाव चल रहा है, ग्वार का भाव कब और कितना रहा। मंडियों में आने वाली फसलों का भाव किसी से छुपा नहीं है। ठीक इसी प्रकार ग्वार का रेट चल रहा है, यह यह भी किसी से छुपा नहीं है। आपको निश्चित रूप से याद होगा कि एक बार ग्वार के दामों में भारी उछाल देखने को मिला था और उसके समय ग्वार का भाव लगभग तैंतीस से पैंतीस हज़ार प्रति क्विंटल चला गया। लेकिन यदि हम इस सीजन की बात करें तो इस सीजन में ग्वार के उच्चतम भाव ग्यारह हज़ार रुपये प्रति क्विंटल से लेकर चौदह हज़ार रुपये प्रति क्विंटल तक पहुंच चुका था, लेकिन कुछ दिनों बाद ही इसके भाव गिरते गिरते छः साढ़े छः हज़ार से साढ़े सात हज़ार तक आ गए हैं। लेकिन जब ग्वार का भाव ग्यारह हज़ार रुपये प्रति क्विंटल और चौदह हज़ार रुपये प्रति क्विंटल हुआ तो किसी को पता नहीं था। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि मेरा हर एक नई वीडियो नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। जैसे ही ग्वार का भाव तेज़ होगा आपको वीडियो से आपको जानकारी मिल जाएगी।